स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Winners Education Point पर। दोस्तों, यदि तक आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे Winners Education Point के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके साथ साथ ही जो साइड में आपको बेल बेल आइकन दिया गया है, आप उसको भी प्रेस कर लीजिए तो आपको हमारे चैनल के सारे नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो सकेंगे। आज हम चर्चा करेंगे सोशल के बहुत ही महत्वपूर्ण पेपर पर प्रश्न पर, जो कि आपके लिए paper2part B के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। जिसके अंतर्गत हम प्राथमिक शिक्षा में विद्यमान समस्याओं का वर्णन करेंगे। क्या है कि दोस्तों, अब जो है वह परीक्षाओं का ट्रेंड थोड़ा सा चेंज हो रहा है और इसमें क्या है कि सीधे सीधे प्रश्न ना पूछे जाकर थोड़े से घुमा के प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर जो हम आपको बताएँगे वह इस प्रकार से बताएँगे कि आपको अगर घुमा के प्रश्न पूछे जाते हैं तो आपको उनमें कैसा लिखना है। इसके साथ साथ ही हमारे जो अन्य विषय के नोट्स हैं, जैसे कि हिस्ट्री हुआ, ज्योग्राफी हुआ, मध्य प्रदेश का हुआ, पॉलिटी हुआ, सोशल हुआ, साइंस एंड टेक हुआ, इकोनॉमिक्स हुआ, एथिक्स हुआ, हिंदी हुआ, तो इन सभी में भी हमने उसी प्रकार के प्रश्नों का समावेश किया है जैसे कि प्रारंभिक सॉरी मुख्य परीक्षा की दृष्टि से पूछे जाते हैं। तो आप हमारे मुख्य परीक्षा के नोट्स भी परचेज कर सकते हैं, जो कि आपके लिए 2019 की मुख्य परीक्षा और 2020 की मुख्य परीक्षा दोनों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। तो आज का जो हमारा विषय है वह है प्राथमिक शिक्षा में विद्यमान समस्याएँ, तो उस पर चर्चा करेंगे। तो प्राथमिक शिक्षा में विद्यमान समस्याएँ निम्न हैं। इसके अंतर्गत अवसंरचनात्मक सुविधाओं का अभाव है, अर्थात जो भी विद्यालय हैं उनमें इमारतों की जो बनावट है वह अच्छे तरीके से नहीं की गई है। साथ ही साथ अभी भी जो विद्यालय हैं वह उनमें जो है पुराने पैटर्न पर ही वह बनाए बने हुए हैं। तो यहाँ पर अवसंरचनात्मक सुविधाओं का अभाव है। इसके साथ साथ ही विद्युत का अभाव है, अर्थात जो भी विद्यालय है उनमें बिजली की सुविधा उपलब्ध नहीं होती है और आवागमन की सुविधा नहीं है, जिस कारण से ग्रामीण क्षेत्र के जो लोग हैं वह शिक्षा तक नहीं पहुँच पाते हैं। इसके पश्चात है स्वच्छता का अभाव भी हमें स्कूलों में देखने के लिए मिल जाता है। तो इस प्रकार से अवसंरचनात्मक सुविधाओं का अभाव प्राथमिक शिक्षा के लिए एक प्रमुख चुनौती या समस्या बना हुआ है। इसके पश्चात है विद्यालयों की अप्रियता, मतलब विद्यालयों को देख के हम आकर्षित नहीं होते हैं, यह विद्यालयों की अप्रियता है जो कि एक इस शिक्षा के मार्ग में एक प्रमुख समस्या या बाधा है। इसके पश्चात है रुचिपूर्ण पाठ्यक्रमों का अभाव। तो वर्तमान समय में जो शिक्षा के अंतर्गत पाठ्यक्रमों को शामिल किया गया है उनमें इंटरेस्टिंग कुछ नहीं रहता है, ट्रेडिशनल ही सारा कुछ पाठ्यक्रम है। तो यह भी एक प्रमुख चुनौती इसके संदर्भ में देखी जा सकती है। इसके पश्चात है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का अभाव। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा के अंतर्गत अगर हम देखें तो हमारे जो स्कूल्स हैं उसमें सिर्फ नौ जो है वह किताब, किताबों से संबंधित ज्ञान हमें दिया जाता है। उसमें ना तो हमें स्किल से रिलेटेड एजुकेशन दी जाती है, ना ही क्वालिटी फुल एजुकेशन दी जाती है। तो इस प्रकार से गुणवत्तापूर्ण शिक्षा का अभाव प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत एक प्रमुख समस्या है। इसके पश्चात है रोजगार परक शिक्षा का अभाव। तो जैसे कि 1939 में बुनियादी शिक्षा लाई गई थी महात्मा गांधी के द्वारा, तो उसमें महात्मा गांधी के द्वारा बताया गया था कि प्राथमिक शिक्षा में किस प्रकार से हस्तशिल्प आदि को शामिल करके रोजगार परक शिक्षा का विकास किया जा सकता है। तो लेकिन जो वर्तमान की शिक्षा प्रणाली है उसमें रोजगार परक शिक्षा का अभाव है, स्किल्ड बेस्ड एजुकेशन हमें नहीं दी जाती है। इसके पश्चात है वित्त की समस्या। तो प्राथमिक शिक्षाओं के लिए या प्राथमिक शालाओं के लिए वित्त आवंटन बहुत ही कम किया जाता है, तो यह एक प्रमुख समस्या है। फिर है ड्रॉप आउट की समस्या। तो ग्रामीण क्षेत्र हो तो जो ग्रामीण क्षेत्र हैं उनमें हम विशेष रूप से देख सकते हैं कि बच्चे एट्थ के बाद या फिर टेंथ के बाद या फिर ट्वेल्थ के बाद स्कूल छोड़ देते हैं और वह अपने किसी न किसी रोजगार में संलग्न हो जाते हैं। और लड़कियों के लिए ड्रॉप आउट की समस्या विशेष रूप से देखी जाती है। तो यह भी एक प्रमुख समस्या है जो कि प्राथमिक शिक्षा के लिए बाधा बनी हुई है। इसके पश्चात है शौचालय और पेयजल की समस्या। तो प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत जो लड़कियाँ रहती हैं उनके लिए पृथक शौचालय का अभाव होता है और पेयजल की समस्या के अंतर्गत शुद्ध पेयजल भी हमें उपलब्ध नहीं कराया जाता है। इसके पश्चात है लैंगिक अंतराल। तो लड़कियों और लड़कों में भेदभाव करना, लड़कियों को स्कूल अभी भी ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत सारे ऐसे रीजन्स हैं जहाँ पर लड़कियों के लिए शिक्षा नहीं दी जाती है जबकि लड़कों को शिक्षा दी जाती है। तो यहाँ पर एक लैंगिक अंतराल अर्थात जेंडर गैप का भी एक महत्वपूर्ण जो रोल है वह प्राथमिक शिक्षा के लिए चुनौती बना हुआ है। इसके पश्चात है नगरीय क्षेत्र तथा ग्रामीण क्षेत्रों में व्यापक अंतर होना। तो नगरीय क्षेत्र में जो स्कूलों की या एजुकेशन की जो क्वालिटी है वह बहुत ही अच्छी रहती है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में बहुत ही कम क्वालिटी रहती है। और एक महत्वपूर्ण चुनौती या समस्या हम यह भी कह सकते हैं कि जो अच्छे शिक्षक होते हैं वह ग्रामीण क्षेत्रों में जाने के ग्रामीण क्षेत्रों में पढ़ाने के लिए भी आश्वस्त नहीं होते हैं। तो यह भी एक प्रमुख समस्या प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत देखी जा रही है। इसके पश्चात जातिगत और धार्मिक आधार पर भेदभाव। तो प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत विशेषकर ग्रामीण क्षेत्रों में जातिगत और धार्मिक आधार पर भेदभाव का सामना विद्यार्थियों को करना पड़ता है। इसके पश्चात है योग्य शिक्षकों का अभाव। तो योग्य शिक्षकों का अभाव, जैसे कि अभी हमने देखा था कि शिक्षकों की एक परीक्षा हुई तो उसमें शिक्षकों ने कॉपी रख के नकल भी कर ली तो भी बहुत सारे शिक्षक पास नहीं हो पाए। तो इस प्रकार से शिक्षकों की जो योग्य शिक्षक हैं उनका अभाव देखने के लिए हमें मिल रहा है। इसके साथ साथ ही जो है इसके साथ साथ ही जो शिक्षकों के लिए प्रशिक्षण की व्यवस्था की जा रही है वह भी कुशल नहीं है। तो इस प्रकार से योग्य शिक्षकों का अभाव प्राथमिक शिक्षा के लिए संबंध में देखा जा रहा है। इसके पश्चात क्या है, शिक्षा संबंधी विभिन्न योजनाओं, कार्यक्रमों में भ्रष्टाचार एवं पारदर्शिता का अभाव। तो शिक्षा के लिए जो भी विभिन्न योजनाएँ चलाई जा रही हैं, जैसे राइट टू एजुकेशन हुआ या फिर सर्व शिक्षा अभियान हुआ, स्कूल चले हम अभियान हुआ, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड हुआ, तो ये जो शिक्षा से संबंधी योजनाएँ या कार्यक्रम सरकार के द्वारा चलाए जा रहे हैं उनमें भ्रष्टाचार का व्याप्त होना, मध्याह्न भोजन में भी भ्रष्टाचार बहुत अधिक मात्रा में हमें देखने के लिए मिलता है। इसके पश्चात जो भी योजनाएँ चलाई जा रही हैं तो उनमें पारदर्शिता का अभाव पाया जाता है, जो कि प्राथमिक शिक्षा के अंतर्गत एक प्रमुख चुनौती बना हुआ है। इसके साथ इसके पश्चात दोस्तों आपको निष्कर्ष में दो लाइन लिख देनी चाहिए कि प्राथमिक शिक्षा शिक्षा के क्षेत्र में उपरोक्त चुनौतियाँ या समस्याएँ विद्यमान हैं, किंतु इनके समाधान के लिए सरकार के द्वारा सर्व शिक्षा अभियान और शिक्षा का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत नौ से चौदह सॉरी छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पर आपका जो आंसर है वह अच्छा हो जाएगा। और दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे नोट्स परचेज़ करने की लिंक दी गई है, तो Instamojo की लिंक पर जाकर आप हमारे नोट्स परचेज़ कर सकते हैं। और साथ ही साथ जब आप Instamojo की लिंक से हमारे नोट्स परचेज़ करते हैं तो कृपया कर अपना व्हाट्सएप नंबर ज़रूर इनपुट करें, उसे आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड कर लिया जाएगा और मुख्य परीक्षा से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण कंटेंट होगा तो वह आपको हमारे व्हाट्सएप ग्रुप के माध्यम से उपलब्ध कराया जाएगा। और अगर आप वीडियो की फ्री पीडीएफ पाना चाहते हैं तो आप हमारे निःशुल्क टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। अब Winners Education Point के नाम से ही हमारा टेलीग्राम चैनल है और जैसा हमारे यूट्यूब का लोगो है वैसे ही हमारा टेलीग्राम का लोगो है, तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। और टेलीग्राम चैनल पर वीडियो की फ्री पीडीएफ आपको प्रदान की जाती है। इसके साथ साथ ही अन्य महत्वपूर्ण कंटेंट भी आपको हमारी टेलीग्राम चैनल के माध्यम से निःशुल्क उपलब्ध कराया जाता है। जैसे कि प्रारंभिक परीक्षा को दृष्टि में रखते हुए डेली पाँच से दस क्विज का आयोजन किया जाता है, जिसमें आप अपनी तैयारी का मूल्यांकन कर सकते हैं। इसके पश्चात और क्या हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से आपको उपलब्ध कराया जा रहा है, तो विभिन्न जो महत्वपूर्ण योजनाएँ होती हैं, जो भी महत्वपूर्ण फैक्ट होते हैं, जो वनडे एग्जाम के लिए अत्यंत लाभकारी होते हैं, वह भी आपको हमारे टेलीग्राम चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराए जाते हैं। इसके साथ साथ ही आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं Winners Education Point के नाम से। हम लगातार फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी अपनी सेवाएं उपलब्ध करा रहे हैं, तो इस तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आप 2020 की प्रारंभिक परीक्षा या 2021 की प्रारंभिक परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं और आप अपनी तैयारी का मूल्यांकन करना चाहते हैं कि आपका कौन सा पोर्शन कवर हो गया है, सिलेबस के अकॉर्डिंग आपकी तैयारी हो रही है अथवा नहीं हो रही है, तो उसके लिए आप हमारी प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज ज्वाइन कर सकते हैं। हमारी प्रारंभिक परीक्षा की टेस्ट सीरीज के अंतर्गत मात्र पाँच सौ रुपये में आपको पाँच हज़ार एम सी क्यूज़ उपलब्ध कराए जा रहे हैं। और दोस्तों प्रारंभिक परीक्षा में सफलता का मूल मंत्र यही होता है आप जितने अधिक से अधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व करेंगे तो आप सफलता के उतने ही निकट पहुँचते जाएँगे। तो आप अधिक से अधिक वस्तुनिष्ठ प्रश्न सॉल्व कीजिए, अधिक से अधिक डेटास पढ़िए और करंट अफेयर्स पर विशेष फोकस रखिए। और मध्य प्रदेश के संबंध में आपको अपनी जानकारी को और अधिक सुदृढ़ करना चाहिए, क्योंकि जो 2020 का पैटर्न है प्रारंभिक परीक्षा के दृष्टिकोण से, तो उसमें मध्य प्रदेश का पोर्शन बढ़ा दिया गया है। इसके साथ साथ ही आपको साइंस एंड टेक पर भी अच्छी पकड़ बनानी चाहिए, क्योंकि अब जो है वह साइंस एंड टेक से संबंधित अनेक प्रश्न पूछे जाएँगे। इसके साथ साथ ही आपको जो सिलेबस में आयोग दिए गए हैं उसकी तैयारी भी करनी चाहिए। आयोग की तैयारी करने के लिए आप हमारी आयोग की पीडीएफ भी परचेस कर सकते हैं, जो कि मात्र हंड्रेड रुपीज़ में आपको उपलब्ध कराई जा रही है और जिसमें महत्वपूर्ण आयोगों के बारे में संपूर्ण जानकारी दी गई है। इसके साथ साथ ही वस्तुनिष्ठ प्रश्न भी दिए गए हैं, तो आप हमारी आयोग की पीडीएफ ले सकते हैं और आप अपनी तैयारी को सुनिश्चित कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको सिलेबस के विषय में कोई भी डाउट हो, किसी भी टॉपिक में कोई भी डाउट हो, तो आप हमें कमेंट सेक्शन में इन्फॉर्म कर सकते हैं। हमारे चैनल के माध्यम से उसका त्वरित समाधान किया जाएगा और आपको वीडियो की उपलब्धता सुनिश्चित की जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ।